मैं कोई भी फाइनेंशियल एडवाइज़र या फाइनेंशियल एक्सपर्ट नहीं हूँ। इस वीडियो में दी गई सभी जानकारी या तो इंटरनेट से ली गई है या फिर स्वयं के एक्सपीरियंस और रिसर्च से बताई गई है। इस वीडियो में स्पॉन्सर कंटेंट भी हो सकता है, तो इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप कोई भी इन्वेस्टमेंट हमारे कहने पे या वीडियो को देख के ना करें, हम गलत भी हो सकते हैं, इसलिए कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप सभी अपनी ओर से स्वयं की रिसर्च कर लें। इस वीडियो को देखने के बाद आपके द्वारा की गई किसी भी तरीके के इन्वेस्टमेंट की हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी और ना ही उससे होने वाले किसी भी प्रकार के profit and loss, trading, legal, mental और फिजिकल लॉस की भी। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए बनाया गया है। ट्रेडिंग एक हाईली रिस्की काम है, बिना पूरी जानकारी के मार्केट में ट्रेड ना करें, इसमें आपको नुकसान हो सकता है और जो भी ट्रेडिंग आप करते हैं वो अपनी रिस्क पे करें, इसके लिए कोई भी जिम्मेदार नहीं होगा। उस पैसे को मार्केट में ना लगाएं जिससे आप खोना अफोर्ड नहीं कर सकते और ना ही कोई भी लोन लेकर इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करें। फाइनेंशियल मार्केट में फाइनेंशियल स्किल्स बहुत ज़रूरी है, बिना इन स्किल के इन्वेस्टमेंट और ट्रेड ना करें। Crypto currency is an unregulated digital currency, not a legal tender and subject to market risk. Hello दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं cryptovel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। बिटकॉइन जब भी इसकी बात आती है, हम सभी लोग या तो उसका प्राइस प्रेडिक्शन जानना चाहते हैं या फिर शॉर्ट टर्म में इसको कहाँ खरीदे कहाँ बेचें, ये सारी चीज़ें जानना चाहते हैं। लेकिन हम सभी में से एक क्राइटेरिया ऐसा भी है, या हम कह सकते हैं कि एक ऐसी कम्युनिटी का एक छोटा सा पार्ट भी है जो ये जानना चाहते हैं कि आज से 10 साल बाद या 20 साल बाद बिटकॉइन का रेट कहाँ होगा। हाँ, I know कि बहुत सारे लोगों को नहीं चाहिए कि इतना दूर का कौन सोचता है, कौन जिंदा रहेगा, कौन क्या करेगा, ठीक है, लेकिन जो लोग जानना चाहते हैं उनके लिए आज मैं लेकर आया हूँ ये खास वीडियो जहाँ पे आप ये चीज़ पता कर सकते हैं कि पूरे ग्लोबल के अंदर कितना पैसा अभी एग्जिस्ट करता है और उस पैसे का कितना पोर्शन अगर बिटकॉइन में आता है तो बिटकॉइन यहाँ पे ग्रो अप कर सकता है। देखिए, जब कभी भी हम cryptocurrency या किसी स्टॉक की बात करते हैं तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसका मार्केट कैप। तो उसी चीज़ को जानते हैं जिससे कि आप इसके प्राइस को भी लगभग यहाँ पे आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि क्या मार्केट आपको कितना प्राइस आगे चल के डेकेड्स के अंदर भी ऑफर यहाँ पे कर सकता है। तो चलिए फटाफट से दोस्तों वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप टेक्निकल एनालिसिस को इन डेप्थ डिटेल में सीखना चाहते हैं तो ये कोर्स आप सभी लोगों के लिए डिजाइन किया गया है, जिसके ऊपर चल रहा है फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट इन सेवन डेज के लिए ट्वेल्थ मार्च तक। तो बिल्कुल भी मिस आउट ना करें, वन टाइम डील है, इसके बाद आपको ये वापस से फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट पे नहीं यहाँ पे मिलने वाला है। इसकी सारी डिटेल्स एंड लिंक मैंने आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड यहाँ पे करा रखी है। चलिए बात करते हैं कि आखिरकार यहाँ पे क्या चल रहा है, क्या सारी चीज़ें। तो एक आर्टिकल है जो कि हमें सबस्टैक पे देखने को मिला है जैसी मैसर के थ्रू। आप चाहें तो इस आर्टिकल को पूरा पढ़ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर बताई गई हैं। लेकिन इसके अंदर दो मेजर क्वेश्चंस को एड्रेस किया गया है। सबसे पहला कि बिटकॉइन की जो वॉल्टिलिटी आज हम देखते हैं मार्केट के अंदर, क्या ये फ्यूचर में भी ऐसे रहने वाली है और आखिरकार बिटकॉइन की एक सीलिंग क्या है, यानी कि अगर बिटकॉइन पंप कर सकता है या फिर अपने मार्केट कैप को एक्सपांड कर सकता है तो किस वैल्यू तक यहाँ पे ले जाया जा सकता है। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं कि बिटकॉइन यहाँ पे कम्पीट किसके साथ कर रहा है, तो पहले ही यहाँ पे क्लियर कराया गया कि बिटकॉइन कोई करेंसी नहीं है। बिटकॉइन करेंसी से कहीं ज़्यादा, जैसे कि हम इसे मनी कहते हैं, गोल्ड के तौर पर हम इसको कंपेयर करते हैं, तो कहीं ना कहीं बिटकॉइन को हम ऐसा डिजिटल गोल्ड यहाँ पे कह सकते हैं। एंड कहीं ना कहीं जैसे बिटकॉइन कम्पीट कर रहा है गोल्ड के अगेंस्ट में, तो यहाँ पर यह एक स्टोर ऑफ वैल्यू को स्टोर करता है। और उसी के तौर पर अगर बात करें तो बिटकॉइन किसी भी इंडस्ट्री से जाके रेवोल्यूशन नहीं करता है। बिटकॉइन अपने आप में ही एक अलग इंडस्ट्री के तौर पे स्टैब्लिश है, क्योंकि जो इंडस्ट्रीज होती है वो आ, किसी भी कंट्री के जीडीपी के अंदर हेल्प करती है और जीडीपी में जब वो चीज़ें आती हैं तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। लेकिन बिटकॉइन को कोई भी अपनी कंट्री की जीडीपी में इंक्लूड तो कभी नहीं करेगा, तो यहाँ पर हम उसको एज ए इंडस्ट्री या फिर ऐसा sum of total of industries नहीं कह सकते। अगर आप इस वाले डायग्राम के थ्रू यहाँ पे देखने की कोशिश करें तो आपको और ज़्यादा क्लियरली समझ आएगा कि बिटकॉइन बेसिकली एक स्केयर असेट, इंक्रीजिंग स्केरसिटी और अर्ली स्टेज ग्रोथ के फैक्टर्स के अंदर है। बाकी अगर इक्विटी, बाकी हम लोग जो भी गोल्ड लैंड्स की बात करते हैं, इन्फ्लेशन की बात करते हैं, डेप्रिसिएशन और कंजम्पशन की, वो भी अपने फैक्टर्स में यहाँ पे आते हैं। इसी की बात करते हैं तो बिटकॉइन का सिंपल सा कहने का मतलब यह है कि अगर बिटकॉइन हमारे पास है तो इन सभी चीज़ों से बिटकॉइन यहाँ पर कर रहा है कॉम्पिटिशन, जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। लेकिन अब बात आती है कि आखिरकार पूरी दुनिया में जो पैसा है, जितनी भी हम बातें कर रहे हैं, चाहे हम बात करें बिटकॉइन की, इक्विटीज़ की, इन्फ्लेशन की, डेप्रिसिएशन की, ये जितनी भी चीज़ें, तो इसका कितना परसेंटेज बिटकॉइन यहाँ पे एक्वायर कर सकता है। तो यहाँ पे अलग अलग रीजंस बताएं कि जैसे अगर हम किसी आ, कह सकते हैं कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं तो उसके फ्यूचर कैश फ्लोज, उसके जो फ्यूचर कैशेस हैं उनके हिसाब से जानते हैं। अगर हम किसी रियल एस्टेट को देखते हैं तो इंटरेस्ट रेट कितना होगा, किस हिसाब से कंजप्शन होगा, उस हिसाब से देखते हैं। गोल्ड की अगर बात करें तो गोल्ड की सप्लाई में टू परसेंट जो सप्लाई वो हर साल हमें इंक्रीज होती हुई मिलती है, यानी कि जो बारह ट्रिलियन का भी मार्केट कैप हमें देखने को मिल रहा है उसमें दो सौ चालीस बिलियन हर साल कहीं ना कहीं ऐड हो रही है, जो कि बिटकॉइन तो फिर भी बहुत छोटा यहाँ पर रह जाता है। लेकिन वहीं पर अगर बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन की इन्फ्लेशन रेट जो है वो कम होते जा रहे हैं। 2016 में 3.6, 2000 आज की डेट में 1.8 है, 2024 में 0.9, 2028 में हो जाएगा 0.45 और इसका मेजर रीज़न है यहाँ पर बिटकॉइन की हाल्विंग। तो आज से पहले अगर हम लोग बात करें कि जो नाइन्टीज़ का समय हुआ करता था तो वहाँ पर हमें एक इंफॉर्मेशन एज देखने को मिली, जहाँ पे इंफॉर्मेशन बहुत तेज़ी से डिजिटलाइज हुई है। आज हम जो भी बातें कर पा रहे हैं, जो कुछ भी यहाँ पे कर पा रहे हैं, ये सारा के सारा डिजिटलाइजेशन ऑफ इंफॉर्मेशन का टाइम था। और अब आने वाले जो डेकेड होंगे अब से 80 साल 70 साल, उसके अंदर डिजिटल वैल्यू को बेसिकली, यानी कि जो वैल्यूशन है, जो हम करेंसीज की बात करते हैं, मनी की बात करते हैं, उसको यहाँ पे डिजिटलाइज किया जाएगा, जो कि बिटकॉइन का एडॉप्शन इसी के बीच में यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। जैसे कि इंटरनेट का एडॉप्शन आफ्टर ट्वेंटीज हमें देखने को, यानी कि टू थाउजेंड्स के बाद यहाँ पे देखने को मिला है। अब बिटकॉइन में जैसे हाल्विंग हम सभी को पता है होती है, तो उससे जो इसकी प्रोडक्शन सप्लाई वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से इसकी स्कैरसिटी बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर यहाँ पे बढ़ती जा रही है। और ये बढ़ने का सबसे बड़ा ही फ़ायदा ये होगा कि कहीं ना कहीं ये कम्पीट करेगा विथ अ ग्लोबल मार्केट। अगर हम लोग cryptocurrency में बिटकॉइन का साइज देखने की कोशिश करें तो ये 400 बिलियन के आसपास आज की डेट में बैठा है, लेकिन गोल्ड 12 Trillion, ART जो 18 ट्रिलियन पे है, इसके बाद कार्स कलेक्टेबल जो छः ट्रिलियन पे, इक्विटीज जो कि 115 ट्रिलियन पे है, मनी जो कि मार्केट में 120 ट्रिलियन है, बॉन्ड 300 एंड रियल एस्टेट 330। तो अगर इन सभी का टोटल यहाँ पे किया जाए तो लगभग लगभग 900 ट्रिलियन की असेट्स बनती हैं, जिसमें से बिटकॉइन के पास अभी के तौर पर बात करें तो सिर्फ 400 बिलियन का मार्क है, जो कि बहुत ज़्यादा छोटा है। तो अगर इसी चीज़ को हम देखें कि आगे जाके कितना वैल्यूएशन ग्रैब करता है, तो अगर हम सारे मार्केट में से थोड़ा थोड़ा पोर्शन देखने की कोशिश करें, लाइक गोल्ड का क्योंकि हैवी कॉम्पिटिटर है तो उसका फिफ्टी परसेंट, कार्स का फाइव परसेंट, फाइन आर्ट्स का पाँच परसेंट, स्टॉक्स का पंद्रह परसेंट, रियल एस्टेट का पंद्रह, बॉन्ड का थर्टी और मनी का थर्टी, तो इसका जो सब टोटल हो सकता है वो हो सकता है लगभग लगभग 200 Trillion डॉलर। जी हाँ, 200 Trillion डॉलर बिटकॉइन का मार्केट कैप हो सकता है। अब ये एक रात में नहीं होगा, एक दिन में नहीं होगा, एक डेकेड में भी नहीं होगा, इसमें डेफिनेटली टाइम लगेगा क्योंकि सारी चीज़ों से धीरे धीरे पैसा डाइवर्सिफाई होगा। लेकिन एक चीज़ मत भूलिए कि जो 900 ट्रिलियन आज हम एज्यूम करके बैठे हैं ना, इसमें डेप्थ इंक्लूडेड नहीं है इस पूरी चीज़ में, और डेप्थ का मार्केट कैप मतलब ट्रिलियंस, मतलब ये 900 ट्रिलियन से भी शायद ज़्यादा है जितना मैंने देखा था। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो आगे फ्यूचर में जिस तरीके से गवर्नमेंट करेंसी प्रिंट करेंगी, सारी चीज़ें करने वाली हैं, ये 900 ट्रिलियन 1200, 1500 या 2000 ट्रिलियन तक भी जाएगा और फिर ये फिगर घूम के 200 ट्रिलियन के बजाय 400 से 500 ट्रिलियन तक भी यहाँ पे जा सकता है। तो ये आज के हिसाब से बहुत अच्छा वैलिड है। तो यहाँ पे बताया कि लगभग लगभग बिटकॉइन में इतना पोटेंशियल है कि पच्चीस परसेंट वर्ल्ड की वैल्यू को यहाँ पे खा सकता है। अगर इस डायग्राम के हिसाब से हम लोग बात करें, बिटकॉइन गोल्ड को खाने के लिए सिर्फ थर्टी एक्स चाहिए और अगर हम 200 ट्रिलियन की बात करें तो 500 एक्स की ग्रोथ अभी भी बिटकॉइन के अंदर बाकी है। अब यार इस वैल्यू को तो मैं बिल्कुल भी नहीं छू सकता कि पता नहीं क्या क्या वैल्यूएशन होगी, लेकिन अगर हम जनरल पर्सपेक्टिव में देखें तो जब हम चार से छः ट्रिलियन की बात करते हैं तो वहाँ पर बिटकॉइन का भाव दो से ढाई लाख होता है और अगर ट्वेल्व ट्रिलियन के आसपास भी बिटकॉइन जाता है तो एक मिलियन लगभग उसका भाव यहाँ पे पहुँचने की उम्मीद रहेगी। तो 200 ट्रिलियन तक तो सोचो फिर वहाँ पे क्या चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें जो कि इस आर्टिकल के अंदर यहाँ पे बताई गई हैं। एंड अब देखो ये कितना एक्यूरेट होगा नहीं होगा ये पता नहीं है, लेकिन हाँ अगर हम गोल्ड से भी बात करें तो थर्टी एक्स की हम लोग बात कर रहे हैं। आज की डेट में बिटकॉइन का भाव लगभग तेईस हज़ार है और अगर हम लोग यहाँ पे थर्टी एक्स की बात करते हैं तो ये लगभग लगभग सात लाख डॉलर की बात हो रही है, जो कि यहाँ पर एक बिटकॉइन का भाव गोल्ड के कंपैरिजन में 12 ट्रिलियन मार्केट कैप पे यहाँ पे निकाला जा रहा है। इन्हीं पर्सन ने एक और मतलब कह सकते हैं आर्टिकल लिखा था पहले, जिसमें बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बताई हैं, जैसे बिटकॉइन की भी हाल्विंग्स को बहुत ज़्यादा हाईलाइट यहाँ पे किया है, जहाँ पे 21 मिलियन बिटकॉइन है, चार साल में हाल्विंग होती है। तो इसका जो ग्राफ है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखता है, जिसमें कि एक प्री इक्विलिब्रियम होता है, फिर मार्केट साइडवेज होता है, हाल्विंग होती है, फिर से प्री इक्विलिब्रियम होता है और यही चीज़ें कंटिन्यू बिटकॉइन के अंदर यहाँ पे चलती जा रही हैं। इन्फ्लेशन ऑब्वियसली इसका जीरो होता जा रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं आने वाले आई थिंक ट्वेंटी फिफ्टी तक ये अपने इन्फ्लेशन को ऑलमोस्ट जीरो की तरफ यहाँ पे पहुंचा देगा। और यहाँ पर अगर हम इक्विलिब्रियम देखें तो हर बार बिटकॉइन की प्राइसेस ने कुछ ना कुछ जंप ऑफ दिया है, जैसे लास्ट टाइम हंड्रेड एक्स का दिया, फिर ट्वेंटी एक्स का दिया। अभी की जो करंट साइकिल थी उस आ, से अगर हम बात करें तो यहाँ से हमें फाइव टू टेन एक्स का जंप मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं टेन एक्स के बारे में तो अभी ट्वेंटी थ्री थाउजेंड की अगर बात करें या चलो फिफ्टीन थाउजेंड की भी बात करते हैं कि फिफ्टीन थाउजेंड एक बॉटम था और यहाँ से अगर मार्केट टेन एक्स भी होता है तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक इसका पोटेंशियल है यहाँ पे पंप करने का। और विथ अ टाइम अगर हम इसको तीन एक्सिस पे देखें, जैसे नॉर्मल एक्सिस जो कि हमारे पास ये वाली है, हालांकि इसको लॉगरिथमिक सॉरी लीनियर एक्सिस कहते हैं। इसके बाद है आपके लॉगरिथमिक एक्सिस जो कि यहाँ पे वर्क करिए और एक है कॉन्सेप्चुअल लॉग एक्सिस जिसको कि अभी हमने परपेचुअल चार्ट्स के अंदर देखा किस तरह मार्केट जो है वो यहाँ पे वर्क करते हैं। तो ये है बेसिकली पूरा बिटकॉइन का एक एजम्पशन। लेकिन यहाँ पे जो ये वाला चार्ट है ये बहुत हद तक बहुत सारी चीज़ें बता रहा है और जिस तरीके से इसको यहाँ पे डिवाइड किया गया है, हो सकता है कम ज़्यादा कुछ भी चीज़ें हों, लेकिन कहीं ना कहीं हम ये तो कह सकते हैं कि बिटकॉइन अगर इसी तरह चलता है और सारी चीज़ें होती हैं तो हंड्रेड ट्रिलियन का इसका जो मार्क है वो यहाँ पे हो सकता है। एंड बिटकॉइन का प्राइस आने वाले एक से दो डेकेड के अंदर अबाउट मैं कह सकता हूँ कि वन मिलियन डॉलर के ऊपर ईजिली यहाँ पे हिट कर सकते हैं, क्योंकि अगर गोल्ड का मार्केट कैप भी इसने लगभग दो हज़ार पैंतीस तक हिट कर लिया या उसके आसपास तक भी हिट कर लेता है तो आप ये मान के चलो कि सात से आठ लाख डॉलर तो इसकी वैल्यू होगी और एक मिलियन मतलब दस लाख होता है, तो वहाँ से जब भी जंप ऑफ करेगा तो ईजिली ये एक मिलियन से लेकर दस मिलियन डॉलर की रेंजेस को कैटर करेगा आने वाले भविष्य के अंदर। I hope दोस्तों आप सभी को आप पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो के पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो देरी किस बात की, तुरंत जाए शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से भी अपडेटेड रह सके। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तुरंत जाए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.